अगली कॉलर हैं बात कर लेते हैं चंडिगर से हैं रश्मी जी स्वागत है आपका लिख का येश्ञा Singapore डिखने तो ग्लो नहीं है अग्रम ये अजिता शेहरा लगता है देखने में और आँखों के नजर कम गोर है रोशनी पहले तो दूर किसी है नजबुक वाले में धूमली नज़र आती है तो ये टीनों चीज़ में क्या गौन मुरिंगा में कैसे लोंगे फायदा करेंगे आपकी एज बता दीजिए फोटी वन ठीक है और एक दोर है किम साथ में ये गौन स्याह ले रही हूं तीन महीने से कभी कभी तो मुझे एक दम हलका में फूस होता फायदा रहता है और कभी कभी दर्द बर जाता जाता जातके वेस्टन टॉयले से मैं बहुत दिनों के ये करी हूं यू अज़ी अगर कुछ ये नुस्खा के बारे पूछे हैं आपके पास कॉल नहीं लगता जरा उन लोगों को बोले जिस तरह से आप बताते हैं मैंने सुना थे इस प्रोग्राम में कि वह लैसा नौधरा के सभी सरकें में बोले थे कि पानी बीश कर देने के लिए ते इस तरह लोगों को बोलिएगा कि अच्छी तरह से बताएं ऐसा बता देने तो फिर हम लोगों को गलत हो जाएगा ना ठीकी ठीकी जी आप से कल भी बात हुई थी और वह समझदारी की बात आप ने की लेकिन इस कॉलिंग डिपार्टमेंट है ये एक उस पर आधार पर काम करता है उसमें टार्गेट होता है उनका ही सब तो जिन लोगों को भी मेरे नस्खेजाद चाहिए तो मेरा यूट्यूब चैनल हकीम सुलिमान खान आप सब्सक्राइब कर ले लाइक कर ले तो रोज़ाना मेरी तरफ से आपको नस्खेजाद अपन आप ही पहुंच जाया करेंगे और यह जो मेरी और आपकी बात्ची थे यह भी हम उसी पर डाल देते हैं जो भी कोई नस्खा हम बताते हैं आपका सवाल और मेरा जवाब उस पर रोज़ाना डाले जाते हैं और एक से ज़्यादा नस्खे आपको मिल जाते हैं तो यहां से ले लिया करिए दूसरी बात यह के गौन सिया से आपको फाइदा है और आप वेस्टन ट्वालेट भी यूज़ करते हैं वजन ज्यादा हो तो थोड़ा कम कर ले और यह भी दो महीने हुए हैं तिन-चार महीने होते होते आपको पूरा फाइदा हो जाना चाहिए और क्या स इसके प्राबलम हाँ दिखिए बहुत पहले होने लगा आपको हैर फाल भी स्किन प्राबलम भी आपकी उमर बहुत कम है मुझसे तो बहुत ही चोटी है तो गौन नौरिंगा सफेद एक ग्राम लेना होता है रोजाना अगर आप पतली सी हैं तो दूसरे लें अगर आप र तो नारियल पानी से लें अगर आप गरीब हैं तो पानी से लें तीनों से फाइदा करता है और यह अच्छा है और चालिस साल के बाद हमारे हमें कमस कम एक या दो कैल्सियम की टेबलेट एक हफते में जरूर खानी चाहिए यह भी हमारे जिसम की कई जरूरतों को पूरा करते हैं और चालिस के बाद हमारे अंदर वो प्रोड़क्शन नहीं रहता कैल्सियम और कई ऐसी चीज़ों का जो कैल्सियम की टेबलेट में मौझूद होता है जैसे जिंक है तामा है और विटामिन्स हैं और कैल्सियम है तो एक टेबलेट या दो टेबलेट पूरे हफ़ते में दो बार खाएं और गौन मौरिंगा इस्तमाल करें बहुत अच्छा लगा आप से बात करके देने बाता है